हेलो एवरेबडी मेना नम प्रवीन है एड वेलकम यू एड भावाई स्टडी सेंटर एड फ्री अनलाइन कोचिंग कि अब इस वीडियो में आपको स्टिंग्वेब का कॉर्शन नुबर 37 अभी तक मैंने एक से ले करके 36 तक के सारे वीडियो के लेक्शन अप्लोड कर दिये हैं और आपको वीडियो में आगे पर दो कुर्शिट करना सब्सक्राइब आपके लिए कि इन्फोमेशन है मैं अभी साउंडवेब में आपको जो थियोरी के लेक्शर्स है उसको अप्लोड करता हूं और जो मैं नेक्स्ट लेक्शर्स है उसका टॉपिक है विड्स साउंडवेब बिड्स स्टेंडिंग साउंडवेब ओके स्टेंडिंग साउंडवेब और और्गन पाइब आप चाहते हैं कि आपको मेरे दुवारा जो अप्लोड के विडियो है उनके बाद मेरे नोटिफिकेशन मिले तो आप मेरे यूटूब चैनल जो भूआ स्टेडी देख रहे है तो जो मेरे यूटूब पेज है और स्टेडी सेंटर इसको लाइक कीजिए चली मैं अब कोशन को पढ़ देता हूं कोशन के है अब पियानो वायर वेविंग 6 ग्राम एंड हैविंग अ लेंथ ऑफ 90 सेंटीमिटर इमिट्स अ फंडामेंटर फ्रिक्वेंशी क इसको सॉल्फ करता हूं इसमें कुछ-कुछ इंफोर्मेशन दिये हुए पहला चीज़ क्या है कि फंडामेंटर फ्रिक्वेंशी क्या है कि मालो यह कोई पियानो वायर है और इसके दोनों एंड्स फिक्स्ट है मतलब एक यहां पर यह फिक्स्ट है मतलब यह नोड है और य इन दोनों के अलावा इस पूरे इस ट्रिक में कोई नोड्स नहीं है कि समझ रहे हो मतलब जो दोनों एंड्स जो दोनों नोड्स हैं वो क्या है एंड्स पर हैं तो इस केस में यह जो फ्रिक्वेंशी होगी इस टाइप के स्टैंडिंग मेंपो क्रेट करने के लिए उसको प्रिक्वेंटर मेंटर इस ट्रिंग है को कुछ इस तरीके से लिए को करने करता हुआ इस लूप में एक सिंगल लूप में वाइब्रेट करता है कि जब स्टेंडिंग में क्रिएट होगी तो हमारा जो मतलब लो कॉंसेप्ट है वह क्या बोलता है कि जो दो नोट्स है यह और यह नोट्स इनके बीच का जो डिस्टेंस होता है वह लेंडा वाइटू होता है और आप अगर इसको जराफ ही अनालेसिस करोगे तो आप बहुत ही आसानी से लिख सकते हो कि इस लेंडा वाइटू इस इकल टू यह बहुत ही आसानी से यह रिलेस्ट हम लिख चाब के तो अब ल की वैलू हमें दी हुए है ल की वैलू वी नोओ एट नैंटी सेंटी मेटर इसमाइन लैबडा इवश्यता सहो जरेगा वह 10.8 cm और यह एस अध्य को फ्रीक्वेंसी है वह दी हुए है अगर मैं इस व्यवे लेंट के जो ब्रोंघ को कौन्स पडिरप्रिकेंसी अ वह दी हुए है वहuw है आपको 261.63 हर्ट की तो अगर मैं इस वेवलेंद को और फ्रिक्वेंसी से मल्टिप्लाइ कर दूं तो वी विल गेट वेव विलोसिटी पहलेंट के बारे में यह गए सद्थ वेव्लेंगे जो भी बेसिक रीमन होगा आप इस रिलेफ्शन को बहुत ही आसानी से व कि समझ सकते हैं परिगेंटि यह शूर्मद विलैंद necessities एकल प्लuve यह हमारे जो विलोस्टी आएगा 261.63 x 1.8 अगर आप इसको कैल्कुलेट करेंगे देन यू विल गेट 471 meter per second यह speed होगी आपको और कोर्स्तम पर क्या पुछा आप फाइंडर टेंसर नाओ विलोसिटी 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 और यह जो इंफोर्मेट्शन दिया हमारे पास कि इसका जो वेट है आपको 6 ग्राम है जो वेब मतलब इसका जो मास से 6 ग्राम है इसका जो लेंथ है व अगर झुलेट बॉलोसिटी आप आप अगर मु देखा है तो मु की जो वैलो होगी आप बसी कॉंसर लेकर इसे अपसे यह रोलेस्टी अपहत आसा निशी लेक सते हैं यह kg में आएगा divided by 90 into 10 to the power minus 2 this is in kg per meter so what I get 6 by 9 into 10 to the power minus 2 kg per meter that means 2 by 3 into 10 to the power minus 2 kg to it now linear mass density now tension to tension like I will get V square into mu is equal to 3 so V is 471 square mu this is 2 by 3 into 10 to the power minus 2 okay guys this will be the tens now now if you solve this then you will get 1479 okay 1479 newton that will be the tension in the string okay guys so that's all I hope that you have a basic understanding that you have to develop a little bit and you will understand the fundamental notes and the fundamental frequency that you have to understand the notes that you have to understand the distance of lambda by 2 will be the distance of lambda by 2 so this will be very easily that you have to understand the wavelength and frequency and velocity relation wavelength frequency and velocity relation you have to calculate the relation okay guys I hope that you have to like this video then please hit the like button and share this video among your friends and family members thank you for watching and once again don't forget to subscribe my channel